चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो नॉटिफिकेशन के लिए बेल आइकन जरूर दबाएं और यदि वहाँ पर नहीं करना चाहते हैं तो आप भी से कमेंट वॉक्स में आपको दे दूँगा अब आते हैं कि आफिर आज की क्लास में हम लोग रीजनिंग में क्या पढ़ेंगे यदि 50 कोशन रीजनिंग के आ रहे हैं तो 10 से 12 कोशन तो पक्का इसके आप मिली ही जानी है तो सबसे एजी चेप्टर और खास बात कि सबसे अधिक मार्क्स भी गेन कराता है तो आइए स्टर करते हैं कौँसा इसटर है देखिए ये चैप्टर आपका कोडिंग डिकोडिंग कौँसा है और किसका code decode होता ये बात हम जानते हैं देखे जो coding और decoding होती है देखे जैसे कि intelligence bureaus है हमारी या फिर हमारी खूफिय agency है वो लोग क्या करते हैं कि जब एक सूचना एक स्थान से जब दूसरे स्थान पर भेजनी होती है तो वो normally ऐसे बोल के नहीं भेजते वो जो उनका statement है उसे भी कुईसी ऐसी भासा में convert करेंगे जिसे भेजने वाला समझ पाए और पाने वाला समझ पाए बाग तीसरा कोई भी ना समझ पाए तो उसी को मोलते coding करना और जो सामने वाला पाता है वो उसे decode करके समझ लेता है तो यहां सब्द समझे coding आखरी coding क्या होती है हिंदी में हम इस तरह लिख देते है coding आखरी coding होती क्या है तेकि इस coding का मतलब है कि एक ऐसा सब्द माले जैसे मैंने ले लिया boy ठीकि ना एक मैंने सब्द ले लिया boy boy जो है इसका sense कोई sense है boy मतलब लड़का होता है तो यदि हम किसी senseful यानि कि अर्थ पूर सब्द को अर्थ विहीन सब्द में convert कर दे यानि कि हम इसमें इसे code कर दे कि जो पीछेज लिखा है इस तरह नहीं कि हम इस तरह लिखने ठीकि ना और decode क्या करेगा उसे पता है कि अच्छर जो हमें समझना है यानि भेजने वाले जो भेजा है code करके वो क्या किया है उसे पीछे से लिख दिया है तो हम क्या करेंगे पीछे से इसे फिर से इस तरह लिख के पीछे से यानि कि इस तरह से पहले ये फिर ये फिर ये इस तरह लिक के से क्या कर लेगा डिकोड कर लेगा यानि कि इस सब्दों में आप ये समझ लिजे कि कोडिंग का मतलब है कि अर्थ पूर सब्द को अर्थ विहीन सब्द में बदल देना अब आखिर कोडिंग और डिकोडिंग का जो हमें चैप्टर पढ़ना है इस चैप्टर को पढ़ने से पहले हमें कौन-कौन सी चीजें ऐसी महतपूर हैं जो हमें आनी चाहिए तो देखिए इसमें जो सबसे पहली और सबसे महतपूर चीज जो है इसमें वो क्या है देखिए इसमें सबसे महत्पूल चीज है हमारी अंग्रेजी वर्droमाला क्या है हमारी अंग्रेजी व्र्dro माला क्या है अंग्रेजी वर्droमाला dance ओघ्षा रहें किया सर likes suck पर लेके बैट गया है तो दीए थोड़ा सा आपको बोरिंग तो लेगे का इस स्टार्टिंग में लेकिन अभी देखिए इंट्रेस्टिंग कैसे होगा ठीकिना अंग्रेजी वर्माला में आप सबको पता है बेसिक से फंडे बेसिक सी चीज़ आपको सबको पता है कि अंग् तो आपको A, B, C, D याद भी होगी अच्छे से A, C, Z तक में कहीं पूछ लो आपको सबकुछ याद होगा लेकिन मैं यदि आपसे ये पूछ लोग कि ये बताइए कि आखिर जो C होता है या मैं B से कोई ठालू पी है P होता है ना P, Q, R, S तो जो P होता है ये P मैं आपसे य यदि हम A से स्टार्ट करने पढ़ना तो ये किस अस्थान पर आएगा इसका नमबर कौन सा हो ये क्रमांग संख्या इसकी होती है इसकी होती है सूला यानि कि A से स्टार्ट करें गिना कि 1, 2, 3 करके गिनेंगे तो जो पी आएगा वो 16th position पर आएगा लेकिन आपको याद कै कैसे होगा यह चीज आपको यह चैप्टर पढ़ना है इसके सारे कुसंद हल करने हैं तो आपको यह बहुत ज़रूरी है कि आपको आना चाहिए आपको ABCD तो आती है लेकिन इस नए तरीके से आपको नहीं आती है आज ज़र देखिए एक लिक के देखते हैं तब आपको क्लि जे के ठीके ना फिर उसके बाद लिखते हैं L M N O P Q R S T U V ठीके ना उसके बाद W X Y Z देखिए इसको Z बोलते हैं और Z को G से भी प्रणस करते हैं ठीके ना तो यह है तो अब मैं यहाँते पूछ लूँ कि P बताईए तो P देखिए 16 पोजिशन बढ़ाती है आपको ऐसे प मैं पूछ लूँ कि यहाँ से यह प कोण्ट करना पढ़ेगा तभी है आप बता पाएंगे कि R का इस्थान कौन सा है यार्जिसले क्रमाँगस्थान कौन सा है उसकेट एट ना याद कहनने कि याद किilot हो जाता है 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, ठीक है, यहाँ पर 23, 24, 25, 26, यह लेटर होते हैं, 26 तक, तो अब हमें याद क्या करना है, हमें जो इस चैप्टर में याद करना है, सबसे पहले, basically, हमें इनकी क्रमांगिस्थान याद करने है, ठीक है, ऐसे तो हमें ABCD आती है, वालमा लांगरी जी हमें बहुत अच्छे से आती है, लेकिन हमें इसका क्रमांगिस्थान याद करना है, कि Q का क्या है, तो आपको पता हूँ जी 17 इस्थान होता है, Y का 25 होता है, M का 13 होता है, N का 14 होता है, F का 6 होता है, I का 9, लब 20 से कहीं से भी यदि आपसे पूछा जाए, तो आपको बिल्कुल इस पस रूप से लर्ण होना चाहिए, कंठस्थ होना चाहिए आपको अच्छे से, यदि आपको ये चेप्टर हल करना है, इस चेप्टर के questions को हल करना है, तो आप समस्य आई आती है, कि सरे यदि याद कैसे करने, इस लिदम भूल जाएंगे, और बहुत सारे strengths पता है, कि करते हैं, exam time में, exam time में जब इस तरह की questions आते हैं, तो पेपर में लिख लेते हैं, और लिखके फिर coding कर लेते हैं, एक से 26 तक, और फिर उसमें देख देखे questions solve बलते हैं, देखिए वो आप कर तो सकते हैं, लेकिन उसमें आपका time कितना waste होता है, आप ये देखिए, इस समय वर्तमान में गला काट प्रतियोगता का दौर है, कैसा गला काट प्रतियोगता का दौर, यानि कि जो आपका friend भी है वो भी आपका गला काटना चाहता है, क्यों काटना चाहता है, क्यों काटना चाहता है, क्योंकि उसे पता है, कि मैं यदि अपने friend से यदि एक marks भी जाला तो मेरा selection हो जाएगा और इसका नहीं होगा और इस समय selection हर बंदा चाहता है तो आपको क्या करना है time save करना है कम समय में questions को solve करना है तो देखिए अब से learn करने का मैं तरीका बताता हूं देखिए यदि आप बच्पन से पढ़ते हैं तो आपको flow में हमेशा हरको ही बोलता है कि चलो बेटा A V CD सुनाओ यहीं बोलते हैं यहां पर 1,2,3,4 तो यहीं बोलते हैं तो देखें यहां पर 1,2,3,4 तो हम बिलकुर अच्छे से याद हो जाएगा कि A का 1,B का 2,C का 3 और D का 4 यहां में अच्छे से क्लियर है तो E का होता है 5 इसका मैं एक ट्रिक अभी बता हूँ और E को अभी हम छोड़ दे रहे हैं E को हम छोड़ दे रहे हैं अब F से स्टार्ट करते हैं जरा देखें ध्यान देजेगा जो मैं तरीका बताने जा रहा हूँ वह ऐसा तरीका है कि आपको याद नहीं करना है बस आपने जो माइंड अपने माइंड को बिल्कुल यहां पर फोकस कर दी कंसल्टेट कर दी है यहां पर ठीक है जो F है F कैसे बनता है देखें F इस तरह बनता है यही बनता है और यदिस F में मैं सिर्फ इतना कर दूँ इतना अब बताईए क्या दिख रहा है आपको यहां पर जो F लिखा है यहां पर इतना कर दूँ तो क्या बन जाता है 6 यानि कि सिर्फ आपको सोचने की जरूवत है और आपके सामने क्या दिखाई देगा 6 यानि कि F का जो इस्थान है वो 6 होता है ठीक है याद हो जाएगा इस तरह से अब देखें G जो G होता है G मैंने इस तरह बना कर रखा है तो अच्छे समय बना देता हूं उसे G को इस तरह इस तरह बनता है ना G अब देखिए थोगला सा अपना माइंड से थोगला सा कंस्ट्रेट कर दी फोकस कर दी यहां पर देखिए यह क्या दिख रहा है G में 7 लिखा हुआ दिख रहा है न से इसी द देखिए जो डिजिटल क्लॉक होती है उस डिजिटल क्लॉक में 8 सेम इसी तरह लिखा होता है यानि कि अदि H को भी आप दिहान से देखेंगे तो आपके सामने 8 दिख जाएगा यह भी आपको लर्ण हो गया अब आए आई पर चलते हैं देखिए आई को क्या है आई केप् मिला दीजे तो यह 9 तो ऐसी दिख रहा है यानि कि जो आई है आई को इस तरह बनाके यदि यह कर दिया जाए तो यह ओलरी 9 हमें दिख रहा है यानि कि हमें कुछे भी लर्ण करें कि जरूती नहीं है यहां पर सामने सामने हमें दिख रहा है अब आते है जे पे जे पर क्य है न जे में बस आपको यहां पे सोचने की जरुदत हलका सा यदि आप जे को देखेंगे तो यहां पे आपको 10 दिख रहा है अच्छे से यानि कि जो जे की पोजिशन है जो जे का क्रमांख है यहां पे अंग्रेजी वर्लमाला में वो कौन सा है वो दसमा नमबर का अब आते हैं 11 पे ठीना 11 में के देखेंगे के में दो लाइने है यह यह दो लाइन गही न एक यह वाली और एक यह वाली इन दोनों को उठाके सीजा ख़़ा कर दीजे बस कुछ नहीं करना है जो तिर्शा है इन्हें उठाके एक को ऐसे कर दीजे पिर कैसे याद रखना है L, देखें जो L है हमारा, L बनता कैसे है, पहले L को हम ध्यान से देखते हैं, बहुत साई लोग L इस तरह बना देते हैं, ये L नहीं है, ये L होते ही नहीं है, ठीके न, L कैसे होता है, देखें ये L का मतलब है कि ये वाली लाइन जितनी बड़ी है, इसकी जसा हाफ ये होती है, और हाफ को हम कैसे लिखते हैं, इस तरह, अब जड़ा देखें, ये ये L को हम हटा देखें तो क्या दिख रहा है आपको, 12 दिख रहा है न, यानि कि L को ये आप हलका सा बस ध्यान में रख लीजे, कि जो बड़ी वाली लाइन होती है, इसकी जसा समझ में आ गया, यानि यहाँ पर 1 by 2 ऐसे आएगा, तो आपको समझ में आ गया यहाँ यहाँ पर, कि ये इसका जो इस्थान है, वो 12 है, अब आते है M पर, देखें, M पर भी बड़ा सिंपल से फंड़ा है, M को याद रखने, कितना ही जी फंड़ा है, देखें, जो आपकी समयद में मूव करता हूँ, तो ऐसे आ जाएगा, आएगा न, और यह क्या दिख रहा है, आपको दी बताएगी क्या दिख रहा है, आपके 3 दिख रहा है, और 3 तो हम पहली देख चुके हैं, कहां पर, C पर, तो जब 3 एक बार आज चुका है कोई लेटर, तो दुबारा ले N पर, N का तो और ही सिंपल है, देखिए आपने रोमन नमबर्स पढ़े ही होंगे बच्पन में, ठीके न, N को थेखिए, थोड़ा अच्छे से हम लिख दे रहें N को, N को हमने इस तरह लिखा, ठीके न, अब हमें करना क्या है, एक लाइन हमें उपर मनानी है, एक नीचे, जड़ा देखिए, रोमन नमबर्स में आपको क्या दिख रहा है, रोमन संख्याओं में आपको यहां पर 4 दिख रहा है न, 4, और 4 आप पहले यूज कर सकते हैं, किसके लिए, D के लिए आपने यूज कर लिया है, तो वहां तो फिर से आएगा नहीं 4, यानि D तो आएगा 4 कहा है, 14 तो यहां पहरा है, 14 हो जाएगा, और जो N है , इस N का करमांख हो जाएगा , वह कितना हो जाएगा , छीका , अब आग hive हाते हैं, और फी छोड़ देते हैं , आगे चलते हैं, देखिए P के पह है ?D थेखिए 16 , अब जहांज यह देखिए P , यह आप Eunice स्मॉल में बस आपको लेटर को जो आपकी अग्रेजी वर्माला की जो अच्छा है जो लेटर है उन्हें अध्यान से देखना है और कुछ भी नहीं करना है आपको इससे याद करने के लिए ठीकर यहां पर सीधे सीधे 16 दिख रहा है तो B का जो इस्थान है वो 16 हो गया अब आते है Q पर देखें Q को भी थोड़ा सा अच्छे से लिख देते है ठीक है ना Q को भी देख Q ऐसे ही होता है ना ऐसे करके ऐसे करके यह होता है ना तो यहां इसमें 7 दिखता है ऐसे करके जब 7 दिखता है, 7 आप पहले ही उच कर चुके हैं, जी के लिए, तो अब यहाँ पर क्या हो जाएगा, यहाँ पर सिर्फ यह जो 7 दिख रहा है आपको, यह केवल 17 के लिए होगा, यानि कि Q के लिए होगा, ठीक है, अब R में देखें, देखें, R में भी simple रफ़नडा एक यह यह नीचे वाले को मैं ऐसे कर दूँ, तो यहाँ पर 8 आगया, और 8 हम किसके लिए हुच कर चुके हैं, H के लिए हुच कर चुके हैं, तो किसके लिए होगा, फिर 18 के लिए होगा, यही जो R है वो 18 पर आएगा, बात क्लिए रहे हैं इसी तरह आए आए, S पर देखते हैं, और इस S को हमें is small letter में लिख देते हैं, देखेंे small letter में इस तरह लिखेंगे, इस तरह लिखेंगे न, देहाँ पर सीदे-सीदे clear 9 दिख रहा है, हमें हमें, 9 हम हम आई के लिए हुच कर चुके हैं, तो यहाँ gegen 19 होगा, और 19 होगा, तो S का जो इस्थान है, क्या हो जाएग लाइन आ गई उसी तरह की तो हम क्या करेंगे यहाँ पर टू टू नंबर दे दिए ठीके ना टू टू नंबर दे दिए तो यहाँ पर वन वन और यहाँ पर हो गया टू टू यानि की जो वी की पोईशन है वो ट्वंटी टू है अब अब यह 23 पे देखिए 23 पे सेम आपको जो M में आपने किया था वो भी यहीं पर करना है बस यहाँ पर करना है यहाँ पर आपने घड़ी की दिसा में यानि क्लॉकवाइज मूब किया था इसे और इसे क्या अगर यह 90 डिग्री एंटी क्लॉकवाइज घुमाएंगे तो क्या हो जाएगा हमारे पास यह 3 दिखेग अब आते हैं X पर देखे एक्स में क्या है चार लाइन दी गई है एक, दो, तीन, चार और चार दी गई है तो इसका मदब 4 आ गया ना कितनी लाइन है, 4 लाइन, यहाँ योँच कर चुके है d में, फिर 4 हम 14 में योँच कर चुके है यानि यह N के लिए और फिर से आया तो 24 24 ही तो होगा तो यहां पे हमारा 24 हो जाएगा यानि X हो 24 और Y, Z का तो आपको बतानी जरूत नहीं है बीच में बस एक जगे कुछ हमने words हो रहे है जैसे E छोडा है ठीके ना O छोडा है T छोडा है तो इसके लिए एक simple का फंडा है इसे भी देख लीजे एक सब्द है इजोटी इसे आप याद कर लीजे ये और भी जगे आपको help देदेगा questions में ठीके ना इसमें क्या होता है इजोटी में जो इन letters लिखे हैं ये 5-5 के difference पे लिखे हैं ये 5 ये 10 ये 15 ये 20 और ये 25 ठीके ना तो ये रहा हमारी अंग्रेजी वर्लमाला के क्रमांग को याद करने क तरीका ठीके ना तो एक तरीका तो आपका ये हो गया याद करने का अब आते हैं हम दूसरे तरीका तो देखें दूसरा तरीका हमारा क्या है देखें अभी तो हम अंग्रेजी वालमाला हमने कैसे पड़ी A, B, C, D, E, F यानि की आगे से पड़ी है यानि स्टार्टिंग से पड़ी है और अंद तक गए हैं अब हमें पड़ना है पीछे से अब पीछे से कैसे पड़ेंगे ठीके ना देखें पीछे से पड़ने का एक सिंपल जा फंडा है Z, Y, X, W, V, U, T, S उसके बाद R, Q, P, O ऐसे तो याद करना तो तफ हो जाएगा तो हमें ऐसे याद नहीं कर यहाँ पर डवल्यू का ठीके ना महा लीजे सबोच हमें डवल्यू का करमांग बताना है कि डवल्यू का अब हमें यहां से नहीं बताना है हमें यहां से करमांग बताना है ध्यान दीजेगा हमें यहां से करमांग हम देखेंगे तो डवल्यू का 23 है लेकिन पीछे देखें निकालना हो तो उसके लिए हमारे पास simple सा trick यह है कि हमें यह पता होना चाहिए कि starting से कितना आएगा तो कि starting से आएगा इसका 23 और हमें करना कहा है कि total जितने letters है आप 26 26 26 में आप 1 add करके और इसे minus कर दीजे जितना होगा वो पीछे करवांग का अपने आप देदेगा ध्यान दीजेगा 26 में 1 add करके यहाँ सीधे सीधे समझ लिए 27 से minus करना है ठीके ना लिजे सीधे सीधे आप फंडा समझ लिए कि पीछे से निकालना है तो 27 से minus करिए कितना आया 4 आगया तो इसका मतलब w का 4 होगा यदि आपको भरोचा नहीं कि इतना easy है तो मैं एक और examper ले ले रहा हूं यदि आपको नहीं believe हो रहा है कि इतना easy हो जाएगा पीछे से find करना तो देखें एक और examper लेते हैं मालिए इसका ले लेते हैं s का ठीके ना s का क्या होगा देखें s का क्या है 19 आगर देखें तो 19 आता है 19 आता है इसो 27 से minus करिए minus करिए कितना है 27 से minus करेंगी तो यहाँ प 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 आ गया ना बिल्कुल राइट आ गया ना तो यह है आपका simple सा funda बहुत simple सी easy सी trick यदि हमें पीछे से count करना हो ठीके ना अब हमारे पस वर्लमाला को याद करने का एक तरीका और है हमें उस तरह से भी वर्लमाला याद होनी चाहिए यदि हमें याद नहीं है तो क्या होगा तो हमें question solve करने में बहुत ज्यादा problem हो जाएगी ठीक है ना हम इस chapter के question नहीं solve कर पाएंगे कुछी question solve कर पाएंगे इस तरीके से दूसरा तरीका जो हमें याद होना चाहिए वो कौन सा तरीका है वो है अंग्रेजी वर्लमाला का विपरीत करम क्या है अंग् यह हमें याद होना चाहिए अब देखिए विपरीत करम कैसे याद करेंगे हमने starting से तो ऐसे याद कर लिये हैं देखिए विपरीत करम होता कैसे पहले वो समझ लेते हैं तो देखिए उसके लिए मैं थोड़ा सा ABCD आपको लिख के दिखाता हूँ देखिए यहां था मैंने start किया A B C D E F G H I J K L M अब देखिए M तक मैंने लिखिए अब नीचे मैं नहीं लिखना चाहरा हूँ यहां समझ लिखना है मालिए यह एक लाइन है और लाइन को मैं क्या कर रहा हूँ M के बाद मैं यहां से ब्रेक कर रहा हूँ हम मैंने ऐसा क्यों किया है तो दिखिए आप लोगं को पता है कि अंग्रेजी वर्लमाला में कुल अच्छा होतने है 26 ठीके ना यह यदि विप्रीद अच्छा निकालना है तो एक अच्छा दूसरे की विप्रीद होगा तभी तो यह नहीं एक पेर बनेगा पेर बनेगा तो इसका मतलब इसमें 2 का डिवाइड करो आता है 13 तो 13 के क्या होंगे 13 13 का पेर बनेगा तो यहां भी 13 है और यहां भी 13 तो टोटल होगे 26 बात क्लियर अब बल सबसे बड़ी समस्य यहां पे यह नहीं है कि हमने इस तरह लिखा है सबसे बड़ी समस्य हमारे पार इसमें यह है कि हमें learn कैसे करेंगे यह कोई पूछ लिया जाए कि F का opposite क्या होगा या F का पेर किसके साथ बंड़ा है अंग्रेजी वर्माला विप्रीत करंग में कौन सा हो जाएगा तो हम यहां confused हो जाएगे और नहीं बता पाएंगे ठीके ना इसे आपको लेकिन याद करना है तो इसे फिलिंग दा फ्लैंक समझ रहा हूं से और फिलिंग दा फ्लैंक को मैं फिल कर रहा हूं तो आप भी देखिएगा मजा आएगा देखिए हम बच्पन से पढ़ते आ रहे हैं A to Z क्या A to Z यहां पर मैंने 2 फिल कर दिया ठीके रहा है यानि कि A का opposite Z बच्पन से हम पढ़ते आ यहां पिसे एक इस्टोरी और सुरू कर दे रहा हूं यहां ऐधि कोई भी चीज को आप इस्टोरी से पढ़ते हैं तो बच्पन में आपकी दादी आपकी मम्मी जो भी आपको क्यों स्टोरी सुनाते थे वह जल्दी लर्ण हो जाती थी ठीक ना तो यहां पर मैं भी आजए A to Z पढ़ता था CX यानि cracks खाता था क्या करता था? cracks ठीकि ना? ये blank है यहाँ पे filling the blank में आ रहे आएगा ठीकि ना? और C और X अपोलिट हो जाएंगे तो ध्यांदीजेगा एक लड़का था A to Z पढ़ता था cracks खाता था द्यांदीजेगा A to Z पढ़ता था cracks खाता था dew पीता था और हमेशा कव? evening में कव? E V E N I N I N G हमेशा evening में एक लड़का था A to Z पढ़ता था cracks खाता था dew पीता था हमेशा कव? evening में और जब इतना होता था तो क्या होता था? F U यानि full of मस्ती रहता था फूल मस्ती में रहता था फूल मस्ती में जीता था लेकिन यह साम काम करता कहां था तो GT यानि की GT यानि GT रोड पर करता था सारे काम यह ठीक है ना? घर में तो बली मार परती उसे ठीक है यह सब कंडे में तो क्या गरता था? वो हमेशा जी टी रोड पे ही जाके करता था तो फिर से मैं रिपीट कर रहा हूँ एक लड़का खाता एक टू जेट पड़ता था क्रैक्स खाता था ड्यू पीता था हमेशा इवनिंग में फुल मस्ती में रहता था और हमेशा जी टी रोड पर जाता था अब बाद जी टी रोड तो बहुत बड़ी थी ग्रांट रंग रोड बहुत बड़ी थी वहाँ पे रहता कहां था? वो हमेशा एचस के पास रहता था एचस मतलब हाई स्कूल कहां रहता था हमेशा? हमेशा हाई स्कूल के पास वे रहता था चीक है ना अब वो एक दिन हुआ क्या अच्छा बात अभी आती है कि आगर वहां तक जाता तक कैसे था उसके घर से थोड़ा सा डिस्टेंस होती ना वो जादा थी तो आखिर वो जाता कैसे था हुआ तक तो उसके पास एक आई आर ब पीट का ले रहे हैं एक लड़का था एटू जड़ परता था क्रेक्स खाता था ड्यू पीता था हमेशा इवनिंग में फुल आप मस्ती रहता था जीटी रोड पर हमेशा और हाई स्कूल के पास और उसके पास एगनाइटर बाइक ती उससे जाता था अब हुआ क्या एक उसे जेक्यू मिल गई जेक्यू मिल गई जेक्यू मतलब जंगल क्वीन कौन मिली उसे जंगल क्वीन मिल गई ठीक ना उसे क्या मिली जंगल क्वीन मिली एक दिन और जंगल क्वीन उसके पास आई और कहती है केपी लोगे केपी मतलब समझते है ना वो समझते ही होंगे पक किया, कोई जंगल क्वीन है, वैसे कौन सा वीग चल ला है, आप जानी रहें ठीक है न, तो से क्या हो गया है यहांपर? अलो यानि की लव हो गया और लव होने के बाद क्या होता है, पता है न क्या होता है एम एन यानि की मंगी बनते हैं फिर तो एक बार मैं फिर सा रिपीट कर दे रहा हूँ और हो सकता है कि आपको यह याद हो जाएं ठीकिए ना इसे यदि आप याद रखें कि स्टोरी को एक लड़का था A-2-Z परता था हमेशा क्रेक्स खाता था हमेशा डिऊप पीता था और वो भी इवनिंग टाइम में हमेशा हुद मस्ती में रहता था जीटी रोट पर जाता था वो जीटी रोट में हाई स्कूल के पास जाता था हमेशा अपनी igniter bike से जाता था एक दिन उसे jungle queen मिली यानि जे क्यू जे का पईर क्यू जंगल queen मिली और उसे एक कमला पसंद offer किया कमला पसंद offer करती उसे love गवा और monkey बन गया यह रही आपकी story तो इस first class में हम लोगों क्या पढ़ा हम लोगोंने अंग्रेजी वलमाला के क्रमांग और उसके विपरीत क्रमों को हमने क्या किया learn कर लिया अब नएस question में आखिर इस chapter से कैसे कैसे प्रस्ण मनते हैं उसके बारे में discuss करेंगे और कुछ प्रस्णों पर क्या करेंगे प्रैक्टिस करेंगे ठीक है तब तक के लिए अब next class का वेट करेंगे जय हिंद्ध